नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एक फरवरी आम बजट के दिन संसद मार्च करेंगे किसान। दिल्ली के विभिन्न बॉर्डरों पर पिछले इकसठ दिनों से कृषि कानूनों को रद्द कराने की अपनी मांग पर अड़े किसान ने अब बड़ी चेतावनी दे डाली है। बता दें, किसान नेताओं ने साफ कर दिया है कि उनका आंदोलन खत्म नहीं होने वाला, बल्कि एक फरवरी के बाद भी जारी रहेगा। किसान नेताओं ने बताया, वे लोग आम बजट के दिन संसद मार्च करेंगे। बता दें, क्रांतिकारी किसान यूनियन के नेता दर्शन पाल ने कहा, एक फरवरी को हम दिल्ली के अलग अलग जगहों से संसद की ओर पैदल मार्च करेंगे। उन्होंने कहा, हम एक फरवरी को संसद की ओर कूच करेंगे। इस दिन कैसे कहा जाना है ये हम 28 जनवरी को तय करेंगे। मौसम विभाग केंद्र के वैज्ञानिक ने झारखंड के मौसम में बदलाव की संभावना जताई है। बता दें, पश्चिमी विक्षोभ का असर एक बार फिर झारखंड में दिख रहा है। इससे न्यूनतम तापमान धीरे धीरे चढ़ रहा है। मौसम वैज्ञानिकों ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 26 जनवरी को काले बादल छाए रह सकते हैं। वहीं 28 और 29 जनवरी को बारिश हो सकती है। सीएम हेमंत के सामने बसंत सोरेन के बिगड़े बोल। झारखंड के दुमका में जेएमएम की प्रमंडलीय बैठक में सीएम हेमंत सोरेन के सामने ही छोटे भाई विधायक बसंत सोरेन के बोल बिगड़ गए। दरअसल बैठक में पार्टी कार्यकर्ता अधिकारियों को लेकर लगातार शिकायत सुना रहे थे। इसी पर बसंत सोरेन ने आपा खोते हुए कार्यकर्ताओं से कहा कि आज सूबे की आपकी अपनी सरकार है, ऐसे में अगर अधिकारी बात नहीं सुनते हैं और आप चप्पल जूता नहीं चला सकते हैं तो ये अफसोस की बात है। हालांकि बसंत के इस बयान के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने छोटे भाई का बचाव करते हुए कहा, कार्यकर्ताओं के साथ बैठक में कई तरह की बातें होती है, लेकिन कहने और करने में फर्क होता है। दस साल की बच्ची की बात सुनकर रो पड़े दरोगा। माँ बाप को भूख से परेशान देखकर दस साल की बेटी शराब बेचने चली गई। बता दें, शराब बेचकर वह माँ बाप का पेट भरना चाहती थी। साप्ताहिक बाजार में वह शराब बेच रही थी। उसी वक्त पुलिस का छापा पड़ गया। इससे बाजार में भगदड़ मच गई, लेकिन बच्ची वहीं शराब के साथ खड़ी रही। बता दें, कामडारा थानेदार देव प्रताप प्रधान ने बच्ची के पास जाकर पूछा कि वह शराब क्यों बेच रही है। बच्ची ने डरते हुए कहा कि सर, मेरे घर खाना नहीं है। बता दें, मासूम बच्ची की बात सुनकर थानेदार की आंख भर आई। उन्होंने पूछा, शराब के बदले सब्जी बेचकर भी तो रुपए कमा सकती हो। रांची के मोराबादी में गवर्नर और दुमका में सीएम करेंगे झंडोत्तोलन। गणतंत्र दिवस के अवसर पर राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में मुख्य कार्यक्रम का आयोजन होगा। बता दें, रांची के मोराबादी मैदान में राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू सुबह नौ बजे झंडोत्तोलन करेंगी। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन झारखंड की उप राजधानी दुमका में सुबह नौ बजे झंडोत्तोलन करेंगे। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर रांची के मोराबादी मैदान को तिरंगे के रंग से रंग दिया गया है।
झारखंड में पंचायतों के कार्यकारी समिति प्रमुख नहीं कर पाएंगे झंडोत्तोलन, जारी हुआ आदेश। झारखंड में इस बार कार्यकारी समिति के प्रमुख, जिसे पहले मुखिया कहा जाता था, अपने पंचायतों में तिरंगा नहीं फहरा पाएंगे। बता दें, इस बार पंचायतों में पंचायत सचिव झंडोत्तोलन करेंगे। इसके साथ ही जिला परिषद और पंचायत समिति स्तर पर झंडोत्तोलन करने की सूचना जारी की गई है। सोमवार को ग्रामीण विकास विभाग के अवर सचिव सुदेश कुमार दास ने राज्य के सभी डीसी को इस संबंध में आदेश जारी किया है। ग्रामीण महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना प्राथमिकता, आराधना पटनायक। झारखंड के ग्रामीण महिलाओं के उत्पादों को एक बाजार मिल रहा है। पलास ब्रांड के तहत खेत के उत्पादों से लेकर बाजार तक सखी मंडल के दीदियों के लिए वैल्यू चेन अप्रोच में काम किया जा रहा है। सखी मंडल के उत्पादों को एक पहचान मिले और उनका ब्रांडिंग, पैकेजिंग एवं मार्केटिंग की समस्या को पलास के जरिए दूर किया जा रहा है। उक्त बातें ग्रामीण विकास विभाग झारखंड के सचिव आराधना पटनायक ने राज्य कार्यालय एवं सखी मंडल द्वारा निर्मित उत्पादों का मार्ट पलास मार्ट के उद्घाटन के दौरान कही। राज्यपाल ने तीन डीसी समेत चौदह को किया सम्मानित। राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर सोमवार को राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने रांची, सिमडेगा और पश्चिमी सिंहभूम के डीसी समेत चौदह पदाधिकारियों को सम्मानित किया। साथ ही वरिष्ठ मतदाताओं को भी सम्मानित किया गया। बता दें, इस दौरान राज्यपाल ने पहली बार मतदाता सूची में नाम शामिल होने वाले युवाओं को बधाई दी है। रांची के आर्यभट्ट सभागार में राष्ट्रीय मतदाता दिवस के मौके पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ। झारखंड में चौहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से तैंतालीस, बोकारो से एक, धनबाद से छः, पूर्वी सिंहभूम सात, हजारीबाग एक, जामताड़ा एक, कोडरमा एक, लातेहार एक, पलामू से दो, रामगढ़ से एक, साहिबगंज एक, सरायकेला एक, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम से छः मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हजार चौंसठ है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सात सौ बहत्तर है। बता दें, भारत में नौ हजार छत्तीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख तिरपन हजार छः सौ चौबीस है, वहीं भारत में एक्टिव केस एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ इक्यावन है। व्हाट्सएप की नई पॉलिसी से सहमे नक्सली। व्हाट्सएप की नई पॉलिसी को लेकर उठे विवाद के बीच रेड कॉरिडोर में भी हलचल है। बता दें, गोपनीयता भंग होने की आशंका से संगठन ने फरमान जारी किया है कि दस्ते के लोग व्हाट्सएप के विकल्प के तौर पर डिस्कॉर्ड, किक सिग्नल व टेलीग्राम पर भरोसा करें। इस संबंध में पर्चा जारी किया गया है। बता दें, नक्सलियों के बदलती रणनीतियों ने सुरक्षा बलों के कान खड़े कर दिए हैं। दरअसल सुरक्षा बलों के साथ जंगलों में बैठे नक्सली भी तेजी से तकनीकी बदलाव की तरफ बढ़ रहे हैं। सुरक्षा एजेंसियों की ओर से कॉल रिकॉर्ड करने संबंधित मामले सामने आने के बाद उग्रवादियों ने इंटरनेट कॉल इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था।
अमेजन, फ्लिपकार्ट और रिलायंस पर पलास उत्पादों की बिक्री। पलास ब्रांड के नाम से लॉन्च सखी मंडलों द्वारा निर्मित उत्पादों की बिक्री जल्द ही online shopping platform Amazon, Flipkart और रिलायंस रिटेल के ज़रिए भी होगी। सोमवार को ग्रामीण विकास सचिव आराधना पटनायक ने Jharkhand state livelihood promotion society के राज्य कार्यालय और पलास मार्ट के उद्घाटन के अवसर पर यह घोषणा की। रांची की बेटी सविता से पीएम मोदी ने की बात। झारखंड की बेटियाँ खेल के क्षेत्र में बड़े कमाल कर रही है। छोटे छोटे गांवों से ऐसी प्रतिभाएँ निकल रही हैं जिसका लोहा पूरा विश्व मान रहा है। यह बातें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज सविता कुमारी से संवाद करते हुए कही। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के लिए इस वर्ष विभिन्न क्षेत्रों के बत्तीस बच्चों का चयन किया गया है। इसमें रांची ज़िले के सोनाहातू प्रखंड के टांग टांग गाँव की अंतर्राष्ट्रीय तीरंदाज सविता भी शामिल हैं। रांची से पुणे, वाराणसी और लखनऊ के लिए जल्द शुरू होगी विमान सेवा। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से जल्द ही लखनऊ, वाराणसी और पुणे के लिए विमान सेवा शुरू होने वाली है। बता दें, रांची सांसद संजय सेठ ने बताया कि इस संबंध उन्होंने कुछ दिन पहले दिल्ली में नागर विमानन मंत्रालय के अधिकारियों से मुलाकात कर बात की थी। सांसद ने कहा कि जल्द ही रांची एयरपोर्ट से लखनऊ, वाराणसी और पुणे के लिए विमान उड़ान भरेंगे। डायन के खिलाफ संघर्ष करने वाली सरायकेला की छुटनी को पद्मश्री सम्मान। सात छह कलाकारों को पद्मश्री अवार्ड दिलाने वाली कला नगरी के रूप में विख्यात सरायकेला के नाम एक और पद्मश्री अवार्ड जुड़ गया है। बता दें, यह अवार्ड कोई कलाकार नहीं बल्कि अपने संघर्ष की बदौलत प्रताड़ित महिलाओं का सहारा बनी छुटनी महतो को मिला है। छुटनी महतो को डायन के नाम पर घर से निकाल दिए जाने के बाद वह चुप नहीं बैठी, बल्कि डायन के नाम पर प्रताड़ित लोगों का सहारा बनी। बता दें, आज वह झारखंड की ही नहीं बल्कि अन्य राज्यों के प्रताड़ित महिलाओं के लिए ताकत बन चुकी है। लगभग तिरसठ वर्षीय छुटनी महतो सरायकेला खरसावां जिला के गम्हरिया प्रखंड के भोला डी बीरबांस का रहने वाली है। सीएम ने पार्टी पदाधिकारियों को चेताया, गलत हरकत की इजाज़त किसी को नहीं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि किसी भी पदाधिकारी को गलत हरकत करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती है। झामुमो आंदोलन की पार्टी है। पार्टी की बैठक में जब हमारे नेता और कार्यकर्ता अपने बात रखते हैं तो उसमें उनकी पीड़ा भी शामिल रहती है। मुख्यमंत्री सोमवार को झामुमो की प्रमंडलीय बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कई चीजें बोलने और करने का तात्पर्य अलग अलग होता है। चौदहवें वित्त आयोग के अनुबंधित कर्मियों को सेवा विस्तार नहीं, आराधना पटनायक। राज्य की ग्रामीण विकास विभाग के सचिव आराधना पटनायक ने स्पष्ट किया है कि चौदहवें वित्त आयोग के अनुबंधित कर्मियों को सेवा विस्तार नहीं मिलेगा। पंद्रहवें वित्त आयोग में अनुबंध पर होने वाली नियुक्तियों के लिए उन्हें फिर से आवेदन करना होगा।
आराधना पटनायक ने सोमवार को रांची में एक कार्यक्रम के दौरान साफ किया कि चौदहवें वित्त आयोग के तहत अनुबंध पर कार्यरत कर्मियों का एक शिष्टमंडल उनसे मिलने आया था। उन्हें सारी वस्तु स्थिति से अवगत करा दिया गया है। ऐसा कोई नियम नहीं है कि उन्हें पंद्रहवें वित्त आयोग के तहत होने वाली नियुक्तियों के लिए सेवा विस्तार दे दी जाए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.